प्रिविद्या थी। हमने अब तक बात की ग्रीक जोग्रुफर्स की कॉंट्रिब्यूशन की भूगोल के क्षित्र में, इसके बाद रूमन जोग्रुफर्स के योगदान की भूगोल के क्षित्र में, फिर अरप भूगोल विट्दाओ की योगदान की भूगोल के क्षित्र में और उसकी बाद हमने इस अधेन के दोरान अब तक हमने जितना जोगर्फर्स के थौट को देखा पढ़ा जाना हमने ये पाया कि एक समय ऐसा आया जब सारे ज्ञान विज्ञान को थोड़ा सा पिछड़ना पड़ा और कुछ नया नहीं हुआ भॉगलिक जगत में अरब ज ज्ञान थोड़ा सा और प्रमुख हुआ मुखर हुआ लेकिन इसके बावजूद विज्ञानिक जगत में भॉगलिक जगत में एक इस्थाय तुसा आया इस्थाय तो को बलकि हमें कहना चाहिए कि एक स्थरता आ गई जिसमें कुछ नया पन नहीं था जिसमें ऐसा लग रह या विकास की एक दिशा बनती गई तो वह कहलाया एज ओफ डिस्कवरीज खोजों का यूग नवीन खोजों का यूग नवीन विकास का यूग आज हम उसी की बात करेंगे क्योंकि ये वह ये वो यूग है ये पंदरवी शताबदी से वो समय प्रारंब हुआ जहां पर समस विश्यू का परिद्रिश्य इन नवीन खोजों के कारण बदला करांतिकारी रूप से बदला इसलिए इस समय का अध्यान किसी भी विज्ञानिक विश्याय के लिए बहुत महत्तुकून है बलकि ये कहना चाहिए कि हर विश्याय की प्रिश्ट भूमी जो वर्तमान में वि उस से पहले यह बात करनी द दुरूरि जिन्हों ने भौग अवगलिक जगत को भी एक सुद्रड प्रिश्ट भूमी प्रदान की इसमें पहली पहला इस्थान आता है मध्य एशिया और चीन में मार्को पोलो ने बहुत विस्तरत अध्यम किये मध्य एशिया और चीन का कुछ हिस्सा जो समस्त विश्यों से बहुत जुड़ा हुआ नहीं था अधेन के संदर्वे में अगर हम बात करें तो लेकिन धीरे धीरे वहां तक भी मनुश्य पहुचा और उनके संदर्व में भी उनके सुरूप में भी के संबंद में भी और खोजे होना प्रानव हुआ योरोप में पुनरजागरण हुआ पुनरजागरण का मतलब है कि बिल्कुल पूरी तरीके से हेर फेर हुआ चाहे विकास हुआ, वो हुआ विश्व में नौ वहन कला का विकास, नौ वहन यानि नौ का संचालन, जो समुदरी मार्ग थी, जिन जल मार्गों के द्वारा विकास होता था, यात्राएं की जाती थी, इन मार्गों के विकास में महत्पून परिवर्तन आए, महत्पून और क्रांत शुरू हुआ दिशा सूचक का प्रयोक शुरू हुआ जिससे दिशाओं का नरधारन करके यात्राइं करना आसान हुआ और समुद्री यात्राइं जादा अच्छे तरीके से जादा कहना चाहिए कि जादा सुद्रड तरीके से और जादा उद्धिश पुन तरीके से की जाने लगी तो ये एक करांतिकारी परिवर्टन इस शित्र में था और इसने सीधे सीधे प्रभावित किया नए प्रदेशों की खोज को क्योंकि उससे पहले कुछ समय तक हमारे पास जो ग्यात विश्व का सुरूप था सिर्फ उसी का अधेन किया जा रहा था बाहर उस ग्यात प् पास के अविश्कार के साथ नए प्रदेशों की खोज भी होने लगी यहां एक राजनेतिक जो सुरूप आया एक राजनेतिक घटना जो वो होने लगी वो यह हुई कि मुस्लिम और जो कि अरब सामराज्य पुरा था उसका थीरे-धीरे पतन होने लगा पतन इसलिए कि उस अतना प्रभावी नहीं राज जो बीच में एक समय में रह गया था पर अरब के ग्यान के विकास के बाद वह वाली जो पारंपरिक अवधारन आये थी या जो अवग्यानिक अवधारन आये थी वो ऐसा नहीं है कि वो वापस आ गई अरब सामराज्य के विखंडन के बाद वो पीछे ही रह गए बलकि योरोप में पुरण जागरण, योरोप में करांती के बाद, ये धीरे धीरे ये योरोप जो है, वो विश्व में तकनीकी और विग्यानिक रूप से एक सुद्रड शक्ति के रूप में उभरा, राजनेतिक रूप से भी एक शक्ति के रूप में अब यरोप का विकास होने लगा यह यरोप के ग्यान विज्ञान के विकास ने समस्तर विश्व को प्रकाशित करना शुरू किया हम ऐसा कह सकते हैं प्रिंस हैनुरी ने केप सेंट विंसेंट के निकट इस समय में फॉर्स इंस्टिटूट ऑफ जोगरुफी भूगोल के प्र गोल वेत्ताओं को और गणितग्यों को अपने उस संस्थान में आमंतृत किया और भूगोल को इन सारे विज्ञानों का सहारा देते हुए एक सुद्रण विश्व के रूपे इस्थापित करने की पहली चेश्टा की एक इंडिपेंडेंट सब्जेट के रूपे अमेरिका के तरपर 1492 में कोलंबस पहुंचा भूगोल की दृष्टी से और वैसे तो हर दृष्टी से ये बहुत बड़ा क्रांतिकारी अचीवमेंट था बहुत बड़ी उपलबधी थी एक समस्त नए विश्व की जानकारी विश्व को हुई और प्रत्वी पर जो ग्यात विश्व की परिधी थी वो एकदम से बढ़ गई जो इसका स्वेर था वो एकदम से बढ़ गया 1498 में वास्को डिगामा आशा अंतरीब से होते हुए अटलांटिक से हिंद महसागर और फिर भारत के पश्वितर पर पहुंचा ये भी अपने आपे बहुत बड़ी उपलब अधियां हैं कोलंबस की और वास्को डिगामाओं की इसने समस्त विश्यू के परिद्रश्य को बदल दिया ग्यात विश्यू का परिद्रश्य बदला मूमेंट्स बदली के एक प्रदेश से दूसरे दिशा की प्रदेश की और यात्राओं का सुरूप बदला व्यापार औ प्रशासनिक व्यवस्थाएं बदली और अप्रिवेशी किस्तियां यहां पर आई और इसके साथ ही जो समस्थ भौतिक और सांस्क्रतिक भूगोल का जो सुरूप था वो अपने आप में एक नया सुरूप लेकर उभरा इसके बाद 17 जो रिमार्किबल जो डेवलोपेंट्स ह हुए मैं आपको वो बता रही हूँ जिससे हम यह पता रखे कि कौन-कौन से माइल स्टोन रहे इस डेवलोपमेंट में कौन-कौन सी प्रमुग घटना है रही भूगोल के इस समय में विकास में 1768 से 1778 की बीच इन वर्शों में कैप्टन कुक ने हिंद महसागर और प्रश को अगर याद हो टॉलमी ने एक शब्द का प्रयोग किया था टेरा इंकॉगनिटा टेरा इंकॉगनिटा उन्होंने अग्यात विश्व के लिए कहा था अर्था टॉलमी का यह कहना था कि जितना विश्व हमारी जानकारी में है उसके परे भी प्रदेश है लेकिन हमारी ज उग ने जब यात्राइश रूखी तो उन्हों ने टॉलमी की टरा इनकोगनेटा को ध्यान में रखा और ये जानने की कोशिश की कि वो कौन से प्रदेश है जिनका जिनकी ओड टॉलमी ने संकेत किया था उन प्रदेशों तक पहुँचने का प्रयास किया इस प्रयास में इन अपरिका की खोज हुई उसके बाद भारत ये योरोप से भारत तका समुदरी मार्ग खोजा गया और उसके बाद पूरु में औस्ट्रीलिया तक कॉप कैप्टन को पहुँचे तो ये ग्यात विशु का दायरा बढ़ता चला गया और हमने ये जाना कि भूगोल जो है जो जि नई संभावना हैं उनमें जो कि मानव जाती के विकास में युगदान दे सकती है तो इन प्रदेशों तक मनुष्य पहुचा जिसने समस्त भौगोलिक परिद्रिश्य को परिवर्तित कर दिया अब ये सारे विद्वान ये सच है कि उस समय तक ये सारे विद्वान मोटे त पर टॉलिमी द्वारा प्रस्तु जो अक्षांश थे जो अक्षांशों का स्वरूप था जो प्रथवी की परिदी की गढ़ना थी उससे सहमत थे कुछ नए तथ्य उभरे नए तथ्य उभरे कौन से जब नए प्रदेशों का ग्यान हुआ तो ये जरूरे की प्रथवी किमाओं का विस्तार हुआ ये निश्यत्रूप से हुआ इस दोरान कार्चोग्राफी में हलाकि इस समय में बहुत डेवलप्मेंट हुआ एक कई नए प्रक्षेप बने क्योंकि मांचित्रों की शुद्धता पर धिहान दिया जाने लगा और कई नए प्रक्षेपों में एक करने का और नौ वहन के लिए दिशाओं की जानकारी बहुत जरूरी है और सही दिशाओं की जानकारी के लिए उस समय के उपलब्द प्रक्षेपों पर आधरित मानचित्र बहुत जादा उपयोगी साबित नहीं हो रहे थे ऐसे समय में जब मर्केटर की रचना हुई मर्के पंद्रवी शर्ताब्दी से लेकर अठारवी शर्ताब्दी तक ये रिमार्किबल डिस्कवरीज हुई, ये रिमार्किबल डिवलप्मेंट्स हुए, जिससे विश्व में नए और शुद्ध मांचित्रों की रचना को प्रोचसाहन मिला, नौवेहन के क्षेत्र में ग्लोब भी बनाया गया, इस सारे संदर्भों में ये भी कहना यहां पर प्रासंगिक है, कि इसी समय में पैसिफिक ओशन की तट रेखाओं का नरधारन भी हुआ, अर्थात जब अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया तक की खोज हो गई, तो यात्रियों ने इतने बड़े एरिया क की आतनाय कर ली, कि ये निर्धारित हो गया कि प्रशांद महासागर कितना बड़ा है, प्र teenage महासागर की सीमा है कहा है, प्राप्त कर ली गई, ये साथी पृत्वी के आकरती के संदर्भों में भी एक पिक्चर सामने आ गई, ये एक महतवून रहा उस समय तक, इसके और जो development हुए हैं, उनकी बाद हम समय की बाध्यता की कानट अगले lecture में करेंगी. Thank you.